Pros and cons का क्या मतलब होता है, ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Pros and cons का मतलब होता है भला या बुरा या पक्ष या विपक्ष, या किसी चीज़ के जो फ़ायदे होते हैं उनको हम प्रोज कहते हैं और किसी चीज़ के जो नुकसान होते हैं उनको हम cons कहते हैं। यानी कि pros and cons refers to the advantages, यानी कि प्रोज एंड डिसएडवांटेजेस, यानी कि cons of a particular decision, action और situation. It is a phrase commonly used to weigh the positive and negative aspects of something before making a decision for forming an opinion. यानी कि जैसे हम कोई भी फैसला लेते हैं या कोई भी एक्शन लेते हैं या कोई भी सिचुएशन होती है तो उसके हम फ़ायदे और नुकसान जो गिनते हैं या उनकी एक लिस्ट बनाते हैं तो उनको Pros and cons कहा जाता है। प्रोज मतलब जो भी फ़ायदे हैं, cons मतलब जो भी नुकसान है। या फिर आजकल हम कोई चीज़ online खरीदते हैं तो उसके बारे में, या कोई भी प्रोडक्ट हम खरीदते हैं तो उसके भी Pros and cons बताते हैं कि इसके ये फ़ायदे हैं, ये नुकसान हैं, इसमें ये अच्छी चीज़ें हैं। अच्छी चीज़ों को प्रोज कहा जाता है और जो बुरी चीज़ें हैं या जो नुकसान हैं या जो कमियां हैं उनको cons कहा जा सकता है। तो प्रोज मतलब फ़ायदे या अच्छी चीज़ें या बेहतर चीज़ें, और cons मतलब कि जो नुकसान है या जो कमियां हैं या जो खामियां हैं। तो इसके बारे में और डिटेल से पढ़ना चाहें तो आपकी स्क्रीन पर दिया गया है, आप पढ़ सकते हैं और इसको और बेहतर तरीके से समझ सकते हैं।
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और English में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।